Hello guys, welcome back. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि यदि आपने Holkar Science College में एडमिशन लिया है और आपको apna section नहीं पता है तो उसे कैसे पता करेंगे आप। तो हम सबसे पहले कॉलेज की website पर जाएंगे। यहाँ आप टाइप कर लीजिए college Holkar dot O R G, ठीक है, या आप सिर्फ Holkar Science College भी यदि सर्च करेंगे गूगल पर तो आपको ये सर्च हो जाएगा। Then आपको जाना है website पर। जैसे ही आप website पर जाते हैं तो ये देखिए यहाँ पर लेटेस्ट नोटिफिकेशंस मिल गए, जिसमें लिखा हुआ है कि आपकी क्लासेस से रिलेटेड टाइम टेबल के रिगार्डिंग नोटिस है, टाइम टेबल आ चुका है। नेक्स्ट video mein ham time table को कैसे समझें उस पर भी बात कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ मैथ्स ग्रुप, बायो ग्रुप के अलग-अलग टाइम टेबल्स हैं। First sem, MSc previous final और बीएससी थर्ड ईयर के जो हैं यहाँ पर आ चुके हैं टाइम टेबल। तो अभी हम क्योंकि बात कर रहे हैं कि section कैसे पता करना है, तो उसको क्रॉस करके हम ये जो होम पेज है website का उस पर आ गए। अब यदि इसमें आप नीचे की साइड देखेंगे तो देखिए लिखा है section information for students admitted in session 2022-23 वाले सेशन में जो लोग एडमिटेड हैं उनको कैसे इन्फॉर्मेशन, तो इस पर आप क्लिक कर दीजिए। जैसे ही हमने उस पर क्लिक किया तो आपने बीएससी या बीसीए जिसमें भी एडमिशन लिया हो तो आपको यहाँ पर अपना एप्लीकेशन नंबर इंसर्ट करना है। यदि आप एमएससी के लिए एनरोल्ड हुए हैं कॉलेज में तो आपको अपने जिस भी सब्जेक्ट में आप एमएससी कर रहे हैं उस डिपार्टमेंट में जाकर मिलना है, ठीक है। और यदि आपकी बात है बीएससी और बीसीए से रिलेटेड, तो या तो आप यहाँ पर क्या करें, अपना application id नंबर डाल दें। जब आपने रजिस्ट्रेशन किया होगा ऑनलाइन तो आपका एक एप्लीकेशन नंबर मिला होगा, ठीक है। तो इसकी आपके पास प्रिंट आउट आपने ली होगी, तो जो एमपी ऑनलाइन से आपने फॉर्म निकलवाया था फिल करने के बाद, या तो उस पे से देखकर आप अपना एप्लीकेशन नंबर डालें और ये जो नीचे सबमिट बटन दिया हुआ है इस पर क्लिक करें, ठीक है। या फिर यदि वो नहीं है आपके पास में तो आप अपना mobile number जो है एमपी ऑनलाइन में जो रजिस्टर किया है उसको भी डाल सकते हैं, ठीक है। तो ये दोनों एंट्रीज़ आपको उसमें इंसर्ट करनी है, ठीक। और जैसे ही आपके पास दोनों एंट्रीज आप इंसर्ट कर देंगे, फिर आपको ये जो सबमिट बटन है उस पर क्लिक करना है। एक्चुअली मेरे पास अभी किसी स्टूडेंट की डिटेल है नहीं, अदरवाइज़ यदि आप में से कोई की डिटेल मेरे को मिलती तो हम यहाँ पर इंसर्ट करके देख लेते हैं, ठीक है। तो आप सिर्फ ये करना, अपना एप्लीकेशन नंबर और mobile number, इन दोनों को इंसर्ट करना एंड then submit पे क्लिक करना। अभी ये फील्ड नहीं है इसलिए नहीं दिख रहा है। जब हम आप उसको फील कर देंगे तो ये आपको section बता देगा कि आपको कौन सा section अलोकेट हुआ है, ठीक है। जब आपको section पता चल जाएगा तब फिर आप जो टाइम टेबल आ चुका है उसको देख पाएंगे, ठीक है। क्योंकि अगर section ही नहीं पता तो आप टाइम टेबल आपको समझ ही नहीं आएगा कि आपको कौन से section का देखना है।
सो, हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे टाइम टेबल को कैसे समझें के लिए। अगर आपने चैनल अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें। Thank you guys, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।